हेलो एवरिवन हाव आर यू तोड़ें वी विल सॉल क्लास फिफ्ट इंग्लिश वर्क सीट चैप्टर थार्टीन टॉप सी टर्वी लैंड बच्चो यह एक पोयम है अगर यह पोयम आपने अभी तक नहीं पड़ी है तो इसे एक बार जरूर पड़ें आपके सुईधा के ल एंड रॉड़ें यह स्कूल बैग आपने कभी अपना स्कूल बैग अपने प्लंक पर फैका है आप ने कभी अपने जूते और जुराबे इदर उदर डाल दी हैं हैं यह एवड प्लेड विद यूर बॉल इन यूर रूम क्या आपने कभी अपने कमरे में गेंद के साथ ख क्या कभी कभी आपका कमरा ऐसा दिखाई पड़ता है तो चलिए देखते हैं कि कमरा कैसा दिखाई दे रहा है चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चो टॉपसी टर्वी लेंड का मतलब होता है उल्टी पुल्टी दुनिया चलिए अब एक उल्टी पुल्टी दुनिया के बारे में पड़ते हैं बच्चे स्कूल रात के समय जाते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं The front door step is at the back You are walking when you stand You wear your hat upon your feet In topsy-turvy land उल्टी-पुल्टी दुनिया में मुख्य द्वार का पायदान पीछे होता है जब आप खड़े होते हैं तो आप चल रहे होते हैं आप अपनी टोपी अपने पाउ में पहनते हैं And buses on the sea you will meet While pleasure boats are planned to travel up and down the streets of topsy-turvy land आपको बसें समुदर पर चलती मिलेंगी उल्टी-पुल्टी दुनिया की सडकों पर उपर नीचे जाने के लिए आनन दायक नाओ का सहरा लेना पड़ता है You pay for what you never get I think it must be grand For when you go, you are coming back in topsy-turvy land उल्टी-पुल्टी दुनिया में आप उस चीज की कीमत देते हैं जो आपको कभी नहीं मिलती और मेरे विचार में यहां बड़ा मज़ा आता होगा आप लोट आते हैं जब आप जा रहे होते हैं तो बच्चो इस पॉयम इस रिटन बाइ एच ए विलकिंसन आफ्टर रीडिंग दपॉयम लेट उस सॉल दवर्क सीट चलिए अब वर्क सीट सॉल करते हैं आपकी वर्क सीट में कुछ निव वर्ड्स दिय हुए हैं टॉपसी टर्वी का मेंस होता है अपसाइड डाउन उल्टा पुल्टा इसके बाद दिया है प्लैजर प्लैजर का मतलब होता है एंजॉयमेंट आनंद या मजा ग्रेंड ग्रेंड का मतलब होता है बिग बड़ा चलिए अब क्वेस्चन करते हैं आप देख सकते हैं यहां पर एक पिक्चर दी हुई है इस पिक्चर में पूरा रूम पूरी तरह से मैसब है समान अस्त व्यस्त पुल्टा पुल्टा पड़ा हुआ है चलिए अब नीचे दिये वे क्वेस्चन को करते हैं क्या आप अपनी बॉक्स और स्कूल बैग को सही स्थान पर रखते हैं तो इसका अंसर लिखेंगे येस सेकेंड ड़स यह रूम लुक लाइक दवन सोन अबाव क्या आपका कमरा ऊपर दिखाएवे कमरे के जैसा दिखता है अगर हां तो हां लिखेंगे और अगर नहीं तो אך सारेच सब्सक्रास नो लिखेंगे तो मैं यहां लिखूंगा नो थर्ड क्या आप अपने कमरे के अंदर बॉल से खेलते हैं ऐगर आप केलते हैं तो येस लिखेंगे और नहीं खेलते तो no लिखेंगे मैं यहां no लिखुँगा fourth do you keep your shoes and socks at a proper place yes मैं अपने shoes और socks को proper place पर रखता हूं चलिए next question करते हैं question 2 read the poem and answer the questions the people walk upon their heads the sea is made of sand the children go to school by night in topsy-turvy land the front doorstep is at the back you are walking when you stand you wear your hat upon your feet in topsy-turvy land यह topsy-turvy land की poem दियो ही थी after reading a poem let us solve the questions first how do the people walk in topsy-turvy land बच्चो topsy-turvy land का क्या मतलब होता है अभी तक आप समझ चुके होंगे topsy-turvy land का मतलब होता है उल्टी-पुल्टी दुनिया how do people walk in topsy-turvy land उल्टी-पुल्टी दुनिया में लोग कैसे चलते हैं the answer is the people walk upon their heads in topsy-turvy land चलिये next question करते हैं question 2 when do the children go to school in topsy-turvy land topsy-turvy land में बच्चे कब school जाते हैं the answer is the children in topsy-turvy land go to school by night बच्चे रात के समय स्कूल जाते हैं third what do the people do when standing जब लोग खड़े होते हैं तो क्या कर रहे होते हैं the answer is people do walking when standing people चल रहे होते हैं जब खड़े होते हैं fourth where do people wear their hat in topsy-turvy land topsy-turvy land में लोग अपने hat को कहा पैनते हैं the answer is people wear hat in their feet in topsy-turvy land लोग topic को अपने pair में पैनते हैं फुल्टी फुल्टी दुनिया में चलिए next question करते हैं question 3 write the rhyming words given in your textbook page 113 आपकी text book के page number 113 पर कुछ rhyming words दिये हुए हैं हम इन्हें पूरा करेंगे first pleasure treasure अगला लिखेंगे measure second wear tear आगे लिखेंगे dear third planned canned इसके बाद लिखेंगे scanned fourth topsy-turvy hurly-burly next लिखेंगे curly-wurly fifth sand land next लिखेंगे hand चले question 4 करते हैं write five things you do to keep your home neat and clean आप अपने घर को साफ रखने के लिए कौन सी पांच चीजे करते हैं लिखेंगे तो यहां लिखेंगे first I keep my books not books and school back at proper place second I keep the bed sheets and covers folded and tugged away third I keep my shoes in shoe rack fourth I keep the things back its place after using fifth I help my mother in dusting and cleaning home चलिए next question करते हैं question 5 write a story with the help of the following picture इस picture को देखते हुए एक story लिखें तो बच्चों इस picture को देखने के बाद आपको rabbit और tortoise story याद आ गई होगी तो आपको नीचे कुछ sentences दिये हुए हैं उनकी सायता से उनकी help से आपको एक story बनानी है तो चलिए story लिखते हैं यहाँ पर यह कुछ sentences दिये हुए हैं तो इनकी help से हम story making करेंगे चलिए ऑ हेर और और Zwच वर लेँखे तो अर्च बनानी है義 यह यह जाद प्रॉँ़ वर उचे बाधिन हैंreetाज लाख और फो यह लाख भी यहिचा दिखे करेंगे क।न मॉच वालेश। इस तरह से आप भी स्टॉरी मेकिंग कर सकते हैं तो बच्चों यह वर्क सीट यहां कंप्लीट होती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें अन्य विश्यों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब् प्यांग्द लूरी मान जैने को आपको का किसितूली झानल को स Bryan felly जरूरी वीड़ियो रितार को रनते हैं तोस्तत्त्त roughly हुआ हमारो सब्क्रेंला साज्यों यह झालना सब्सक्व सतनल तुदूलीर लेटेस्स का क्व의 से आपको सब्सक्र देंहिं तोस्तत्त्त्तissä कर Dayцевक